दोस्तों, आज हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ MCB के बारे में। देखिए MCB के ऊपर हमारे ऊपर बहुत सी कमेंट्स आ रही थी वीडियोस में, तो आज हम इस वीडियो में जितने भी कमेंट्स में क्वेश्चंस आए थे उन सभी क्वेश्चंस को कलेक्ट करके आज हम इस वीडियो में उन सभी क्वेश्चंस के ऊपर बात करेंगे। तो जिनमें से कुछ क्वेश्चंस इस प्रकार हैं कि MCB kitne prakar की होती हैं, उनको किस लिए प्रकार में कैटेगराइज किया गया, किस प्रकार उनके टाइप्स को क्या है एक दूसरे से ये भिन्न है। तो ये जो टाइप बी, मान लीजिए टाइप बी MCB और टाइप सी MCB है, तो इनमें क्या डिफरेंस है? क्या टाइप बी की जगह टाइप सी लगा सकते हैं? नहीं लगा सकते, तो क्यों नहीं लगा सकते? तो इस प्रकार के जितने भी आपके मन में क्वेश्चंस हैं, तो इस वीडियो से उम्मीद करता हूँ कि सारे क्वेश्चंस क्लियर हो जाएंगे। लेकिन इसके लिए आपको क्या है, इस वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा। अगर आप चाय पानी पीना चाहते हैं तो पहले चाय पानी पी लीजिए, उसके बाद वीडियो पर आइए और वीडियो को देखना स्टार्ट करिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की यह इंटरेस्टिंग वीडियो, जो कि है टाइप्स ऑफ MCB. तो देखिए, जितनी भी MCB है वह अगर आप गूगल पर अभी सर्च करेंगे तो आपको छः प्रकार की MCB देखने को मिल जाएंगी। तो इनकी जो छः प्रकार की MCB है भैया, ऐसा क्या है कि उनको, उनमें जो छः प्रकार की MCB बन गई, एक ही प्रकार की हो सकती थी, ऐसा क्या डिफरेंस है कि ये छः प्रकार की होगी? तो कौन सी है वह छः प्रकार की MCB? तो आपको अगर आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको type A, B, C, D, K और जेड, ये छः प्रकार की MCB आपको देखने को मिल जाएगी। अब आपके लिए बेसिक क्वेश्चन है कि हमने तो जी सर अपने घर में बी टाइप MCB देखी है, सी टाइप MCB देखी है। तो देखिए, जो इंडस्ट्रीज़ में या घरों में जो सबसे ज़्यादा प्रयोग होने वाली MCB होती हैं वह बी और सी ही होती हैं। तो आज इस वीडियो में हम जो विशेष रूप से बात करेंगे बी टाइप MCB और सी टाइप MCB के बारे में ही करेंगे। तो फ्रेंड्स, आपके घर में भी 90% चांस है कि आपके घर में सी टाइप MCB ही लगी होगी और इंडस्ट्री में जहाँ काम करते हैं वहाँ पर भी सी टाइप MCB भी आपने देखी होगी। तो सबसे पहले बात करते हैं हम टाइप बी MCB के बारे में। टाइप बी MCB क्या होती है? देखिए, टाइप बी MCB में क्या होता है कि जब भी आपके घर का लोड तीन से पाँच, घर या इंडस्ट्री का लोड तीन से पाँच गुना हो जाएगा, मतलब कि जब भी करंट तीन से पाँच गुना हो जाएगा, मान लीजिए सी टू की एक MCB है, सी टू की एक MCB है, अगर उस MCB के द्वारा तीन से पाँच गुना करंट जाने लगे, मतलब कि छः से दस एम्पियर करंट जाने लगेगा, तो ये जो बी, जो टाइप बी की MCB है वह सिर्फ 40 मिली सेकेंड से 13 सेकंड में ट्रिप हो जाएगी, मतलब कि 13 सेकंड से पहले ही पहले ट्रिप हो जाएगी। सी टू की MCB थी, आपने अपने घर में लगाई सी टू की MCB, मतलब सॉरी बी टू की MCB लगाई, क्लियर है।
कि मेरे घर का दो एम्पियर लोड है तो मुझे दो एम्पियर की MCB लगा दी। लेकिन कभी अगर पाँच से दस गुना आपके घर का लोड हो जाता है, जैसे कि आपके घर में बच्चे हैं या कोई है, वो कहता है कि मेरे घर में फ्रिज ला दीजिए, फ्रिज का भैया अगर फ्रिज ले आए आप घर में तो आपके घर का लोड भैया दो तीन एम्पियर फिर बढ़ गया। अब आपने लगाई थी MCB दो एम्पियर की, तीन गुना करंट और आ गया, पाँच एम्पियर हो गया, तो भैया MCB तो ट्रिप मारने लगी। आप सर हो जाओगे, सोचोगे ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि वो इसलिए हो रहा है कि आपने सी टू की MCB लगा रखी है, लोड हो गया छः या छः या पाँच एम्पियर, तो MCB ट्रिप मारेगी ही मारेगी। वो कितनी देर में ट्रिप मार देगी, वो है मार देगी सिर्फ तेरह सेकंड से पहले ही ट्रिप मार देगी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ट्रिप हो गई MCB. तो ये होती है टाइप बी MCB, तीन से पाँच गुना करंट होने पर सिर्फ तेरह सेकंड के अंदर ट्रिप मार देती है। एप्लीकेशन की बात करें तो लो लोड डिवाइसेस, घरों में इसका प्रयोग करा जा सकता है। डोमेस्टिक एप्लीकेशन देखिए मैंने लिख भी रखा है, घरों में या इंडस्ट्रीज़ में जहाँ पर कि लोड कम होता है वहाँ पर आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। देखिए प्रैक्टिकली मैं आपको बताता हूँ, कभी-कभी ऐसा होता है कि टाइप बी MCB आपके पास रखी हुई है, आप सोच रहे होगे टाइप सी MCB आपके घर की या इंडस्ट्री की ख़राब हो गई, मान लीजिए टाइप सी MCB, तो आपके पास अगर टाइप बी MCB है तो आप उसको टाइप सी से रिप्लेस कर सकते हैं। क्लियर। अब बात करते हैं टाइप सी MCB के बारे में। सबसे ज़्यादा प्रयोग होने वाली है MCB type C MCB, तो वीडियो को सही से देखिए, आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। देखिए फ्रेशर्स के लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। तो देखिए अब बात कर रहे हैं हम टाइप सी MCB के बारे में। देखिए टाइप सी MCB मान लीजिए टाइप सी MCB भी दो एम्पियर की है, तो इसमें क्या है, पाँच से दस गुना करंट हो जाने पर यह सिर्फ चालीस मिली सेकेंड से पाँच सेकंड के अंदर ट्रिप हो जाती है। मान लीजिए आपके घर का लोड, आप घर में कोई ऐसी चीज़ ले आए या किसी वजह से आपके घर का लोड पाँच से दस गुना बढ़ जाता है, मान लीजिए दस से बीस एम्पियर करंट होने लगा, पहले आपके घर का लोड था दो एम्पियर, अब दस से बीस एम्पियर होने लगा लोड, तो ये MCB जो है सी टाइप सी MCB पाँच सेकंड के अंदर ही आपकी, आपके सर्किट को आइसोलेट कर देगी, मतलब आपके सर्किट की, आपके घर की सप्लाई को बंद कर देगी, MCB खुद से ट्रिप हो जाएगी। क्लियर है? एक बार और बताता हूँ, टाइप सी MCB पाँच से दस गुना करंट हो जाने पर चालीस मिली सेकेंड से पाँच सेकेंड के अंदर ट्रिप हो जाती है। अब आप कहोगे कहाँ पर होता है इसका प्रयोग? प्रयोग की बात करें तो डोमेस्टिक एप्लीकेशंस, इंडस्ट्रियल और इंडक्शन मोटर्स में इसका प्रयोग होता है। देखिए मैं जानता हूँ कि इस वीडियो को देखते देखते आपके मन में बहुत से क्वेश्चंस आ रहे होंगे, तो जितने भी क्वेश्चंस आ रहे हैं उन क्वेश्चंस को कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए, मैं उनका आंसर ज़रूर दूंगा। बात करते हैं अब एक टाइप डी MCB होती है, मैंने नहीं देखी अभी तक ये MCB इंडस्ट्री में, लेकिन अगर कभी आपको देखने को मिले या लगाने को मिले तो आप बता सकते हो कि जो टाइप डी MCB होती है ये वहाँ पर प्रयोग होती है जहाँ पर करंट क्या होता है, फ्लक्चुएट होते रहता है, मतलब हाई लो हाई लो होते रहता है। अब आपसे क्वेश्चन है कि वह कहाँ पर करंट हाई लो होता है, आता है तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, नहीं तो मैं आपको बताता हूँ कि जो करंट फ्लक्चुएट होता है वो सबसे ज़्यादा वेल्डिंग मशीन में होता है, तो वहाँ पर आप टाइप डी MCB का प्रयोग कर सकते हैं। अब टाइप डी MCB किस तरह से प्रोटेक्शन देगी, मान लीजिए 20 एम्पियर की MCB है, सॉरी 20 एम्पियर की आ, कोई आपके पास वेल्डिंग मशीन है, जब उसमें क्या है 10 से 20 गुना करंट हो जाएगा, आपकी जो वेल्डिंग मशीन है जब 10 से 20 गुना करंट लेने लगेगी तो टाइप डी MCB 40 मिली सेकेंड से 3 सेकेंड के अंदर ही ट्रिप कर देगी। क्लियर है टाइप डी MCB. अब बात करते हैं टाइप के और टाइप जेड MCB के बारे में। देखिए ये MCB बहुत ही कम प्रयोग होती है और टाइप ए MCB भी है। ये type A, type K, type Z, ये तीनों MCB सेमीकंडक्टर डिवाइसेस में प्रयोग होती हैं। सेमीकंडक्टर डिवाइसेस को प्रोटेक्शन देने के लिए प्रयोग होती हैं, बहुत ही कम प्रयोग होता है इनका। और इन MCB को कभी भी डोमेस्टिक या इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन के लिए प्रयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि बहुत ही ज़्यादा सेंसिटिव होती है, बहुत ही जल्दी ट्रिप होती हैं। एक MCB के बारे में बता देता हूँ, टाइप के और जेड, जेड और ए MCB ये किस प्रकार की होती हैं। देखिए मान लीजिए टाइप के MCB है तो 8 से 12 गुना करंट होने पर यह सिर्फ एक मिली सेकेंड में ही ट्रिप हो जाएगी, मतलब 8 से 12 गुना करंट होने पर सिर्फ एक मिली सेकेंड में ट्रिप हो जाएगी। मान लीजिए किसी कारणवश आपके फ्रिज ने आ, कभी आ, क्या जर्क लोड में वह ज़्यादा करंट लेगा तो आपकी MCB तो ट्रिप हो जाएगी टाइप के MCB. तो इसलिए टाइप के, टाइप जेड और टाइप ए MCB का प्रयोग घरों में और इंडस्ट्री में नहीं करना चाहिए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। अगर मिलेंगे कुछ इसी तरीके की इलेक्ट्रिकल की वीडियो में। जय हिंद।